हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त, तो स्वागत है आपका बेस्ट केयर ऑफ़ प्रेगनेंसी में। फ्रेंड्स, गर्भ प्रेगनेंसी में गर्भवती महिलाओं को बहुत ज़्यादा खून की कमी होती है। जब वो डॉक्टर पास जाती हैं, जब उन्हें खून की कमी होती है तो डॉक्टर उन्हें इंजेक्शन लगाते हैं, हर महीने हर हफ्ते उन्हें सिरप देते हैं, आयरन की टैबलेट्स होती हैं खाने के लिए, लेकिन फिर भी वो नेचुरली खून की कमी पूरी नहीं कर पाती और कई बार प्रेगनेंसी में बहुत बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। मैं आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी टिप बता रही हूँ जिससे कि आप खून की कमी को अपना परमानेंट दूर कर सकते हैं, चाहे प्रेगनेंसी हो या फिर किसी नॉर्मल महिला को, बड़े को, बूढ़े को या बच्चे को भी खून की कमी हो। इस टिप से वो सभी अपने खून की कमी को ठीक कर सकते हैं। आज के टाइम टाइम में खून की कमी होना बहुत ज़्यादा सामान्य हो गया है हर व्यक्ति में। ये मैं टिप बता रही हूँ आपको पालक की है। वैसे तो डॉक्टर कहते हैं पालक का जूस पियो, लेकिन चार दिन, पाँच दिन, दस दिन करने के बाद आप ऊब जाते हैं और पालक का जूस नहीं पी पाते हैं। पालक की सब्जी भी उतने मन से नहीं खाते हैं। ये जो मैं टिप बता रही हूँ इसे आप करेंगे तो इसमें कोई मेहनत नहीं है और आराम से आप डेली इसका इस्तेमाल करके अपने खून की कमी को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। ये टिप बच्चे क्या, बड़े क्या, बूढ़े क्या, सब आजमा सकते हैं। और इससे जो बनती है डिश, जो चीज़ मैं बताने जा रही हूँ, जो चीज़ बनेगी वो इतनी टेस्टी होगी कि बच्चे भी बहुत चाव से खाते हैं। और मेरा बेटा है दो साल का, वो भी बहुत चाव से खाता है। ये है पालक। मैंने कच्चे पालक को अच्छे से धो करके तीन चार टुकड़े करके उसको मिक्सी में पीस लिया था और उसके बाद ये फ़ाइन पेस्ट तैयार हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं। ये इतना स्मूथ और फाइन पेस्ट तैयार हुआ है पालक को पीसने के बाद। ये मैंने कच्ची पालक पीसी है, मैंने इसको उबाला नहीं है। इसको पीसने के बाद आपको इसे आटे में गूँथना होगा। आटे में आप इसको गूँथेंगे तो आटे का कलर भी बहुत प्यारा सा आएगा, जो कि मैं अभी आपको दिखाऊंगी इसके बाद। और इतना स्मूथ आटा बनेगा और इसकी जो रोटियां बनेंगी, आपको इसी पालक को अपने आटे में मिला के पीस के रोटियां बनानी है। जो रोटियां बनेंगी वो इतनी टेस्टी बनती हैं कि बड़े क्या, बूढ़े क्या, बच्चे क्या, सब खा सकते हैं। और ये टिप मैंने अपनी पूरी प्रेगनेंसी में फ़ॉलो की है। पूरे नाइन मंथ मैंने यही पालक को आटे में डाल के खाया, इसलिए मुझे कभी भी प्रेगनेंसी में खून की कमी नहीं हुई है। इसलिए मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगी कि प्लीज़ ये टिप मेरी बताई हुई ज़रूर ट्राई करिए। मेरी ये अपनी फ़ॉलो की हुई टिप है, मुझे इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला है और इसे बच्चे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा बेटा है दो साल का, वो पालक की सब्ज़ी नहीं खाता, पर इसकी बनी हुई रोटियाँ बहुत चाव से खाता है। एक रोटी, डेढ़ रोटी आराम से वो जब भी मैं बनाती हूँ खा लेता है। तो इसे सब हर कोई व्यक्ति ट्राई कर सकता है, बड़े भी खा सकते हैं, बूढ़े भी खा सकते हैं, बच्चे। और आप इसकी जो रोटियां बनाएंगी कोई बता भी नहीं पाएगा कि ये आपने पालक की रोटियां बनाई हैं, पालक मिक्स आटे की रोटियां हैं। इतनी बढ़िया इसकी रोटियां बनती हैं, कोई नहीं बता सकता, और इतनी स्मूथ और टेस्टी होती हैं कि किसी को पता भी नहीं चलेगा। अब मैं आपको वो आटा दिखाती हूँ जो मैंने इस पालक को मिला करके गूँथा हुआ है।
ये देखिए, ये है वो ग्रीन कलर का आटा। ये पालक मिक्स आटा है। ये देखिए कितना स्मूथ है, इसको इसमें कहीं से कुछ नहीं है, कोई बता भी नहीं सकेगा कि इसमें पालक मिक्स है। और इसका कलर कितना प्यारा आ रहा है, कहीं से इसमें कोई भी रफनेस नहीं है, बहुत स्मूथ है। ये देखिए, ये देखिए बहुत स्मूथ आटा गुथा है ये। और इसकी रोटियां इतनी टेस्टी बनती हैं कि आप डेली ही कर सकते हैं, इसमें कोई मेहनत नहीं है। सिर्फ कच्ची पालक आपको उबालनी नहीं है, कच्चे पालक को ही अच्छे से धो लेना है। उसे आपको मिक्सी में डाल के उसे तीन चार टुकड़े करके थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए और उसे डाल के आप अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। फिर ये स्मूथ टेस्ट तैयार हो जाएगा। इसको आपको आटे में डाल के गूँथना है, आपको पानी ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये पूरा पालक से ही गुथ जाएगा। और पालक का जूस जब आप पीते हैं तो सिर्फ पालक के जूस का यूज़ करते हैं, इसका जो फाइबर है वो निकल जाता है। लेकिन इस तरह से आप यूज़ करेंगे तो इसका फ़ाइबर भी साथ में रहेगा। जिन्हें पेट की दिक्कत है, जिन लोगों का पेट साफ़ नहीं होता, उनके लिए भी ये बहुत अच्छी है। जिनके चेहरे का कलर पीला पड़ जाता है, जिनकी स्किन पीली पड़ जाती है, आँखों में पीलापन आ जाता है, वो अगर इस तरह से Palak Ka Use करेंगे तो उनके लिए भी बहुत अच्छा होगा, उनकी स्किन में भी ग्लो आएगा, क्योंकि पालक में आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। तो इसलिए इस तरह से पालक का यूज़ आप हमेशा कर सकते हैं, क्योंकि जूस तो आप आठ दिन, दस दिन, पंद्रह दिन पी के ऊब जाते हैं और बंद कर देते हैं। लेकिन अगर इस तरह से पालक का यूज़ करेंगे तो आप कभी नहीं उबेंगे और इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं है। मैं अपने अपनी और अपने परिवार की अच्छी Health के लिए रोज़ ये काम करती हूँ। डेली मैं सुबह शाम पालक की ही रोटियाँ बनाती हूँ, खाती हूँ और खिलाती हूँ। एंड टचवुड कि मेरे परिवार में किसी को भी Haemoglobin की कमी नहीं है। तो प्लीज़ ये ज़रूर ट्राई करिएगा और इसको खाते रहिएगा। जिसको खून की कमी होगी उसको भी इनका फ़ायदा बहुत ज़्यादा मिलेगा। बच्चे भी इसे ट्राई करें, मदर भी अपने बच्चों को खिला सकती हैं। उन्हें टेंशन होती है कि उनके बच्चे हेल्दी डाइट नहीं लेते हैं, तो इस तरह से रोटियां बना के खिलाएंगी तो बच्चे भी आराम से खाएंगे। होप्स हो कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। प्लीज़ हेल्पफुल हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ट्राई करने के बाद इसकी रोटियां का साथ कैसा लगा आपको ये भी हमें ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy.